अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल का आइकॉन ज़रूर दबाएं मैं बना रही हूं चिकन सैंडविच इसके लिए मैंने लिए हैं खीरे एक अदर और थोड़ सी शिंबला मिंट्स लिए है चॉप टिमाटर आधा कप कैचप और आधा कप मायनीज यहां मैंने लिया है चिकन को जो है मैंने बिल्कुल बारिक कर लिये चॉप करके इसमें मैंने डाली है पिसिवी काली मिर्च पिसिवी वाइड मिर्च This कि रह 9-10 खाप पीकसल्ट सॉल्ट हां और यह डाली है आधी शिंबले मिरच Cinnamon चॉप ट्री मांटर इन सब को मैं मिला लूंगी मिक्स कर लूंगी ये च्छे तरीकिय Μहाने मिक्स कर लिया बिल्कुल यक जान कर लिया अच्छे तरीके से मिलाकर ताकि टोस्ट पे लगाने में मुझे असानी रहे असानी से लग जाए या में चम्चे की मंदद से चम्चा भर भर के लेकर एक मोटी सी तेला गा लोंगी तोस्ट के उपर एक दुबारा साधा तोस्ट लेकर मैंने उसको पर कैचप लगाया है अब जो पहले मैंने जिसके ऊपर पूरी फिलिंग करीए थी टोस्ट के ऊपर इसको पर मैं प्लें टोस्ट लखोंगी साधा और इसके ऊपर भी जो है में दुबारा से जो मैंने मिक्सिर तैयार किया था मायो मिक्सिर यह में लगा दूँगी इसके उपर मैं एक लियर पूरी लगा दूँद लिखी रहेगी यह हमारा सेंड़िश माशालला तयार हो गया है बिलकुल इसी मेथट से में दूसरा भी बनाऊंगी इसके उपर में भर भर के अच्छे तरीके से माईयों मुक्सरा लवाती रहूंगी और इसके उपर मैं कीरे के लिए लगा दूँगी मैंने कीरा बिलकुल बारिक काटा हुए कटर की मदद से निकाला था मैंने कीरा बिलकुल बारिक बारिक इसको पर में रखोंगे प्लेंसादा टोस्ट और उसको पर लगा दूँगी कैचप के लेयर मैंने ये तकरीबन लेयर्स चार टोस्ट की बनाई है अब आपकी मर्जी के उपर आप तीन टोस्ट की लेयर्स भी बना सकते हैं चार की भी बना सकते हैं जैसा आपका दिल चाहे मैं दोबारा लगा दिये मायो मिक्सटर की लिए टोस्ट के उपर दोबारा मैं खेरे की लिए रखोंगी इसके उपर यह माशालला से हमारे सैंडविच इस तैयार हो गए हैं मैं कट करूंगी ने बीच में से आप देख सकते हैं लिडर्स नजर आ रहे हैं इनकी और खाने में भी यम्मी से नजर आ रहे हैं कि बस दिल चाहे पटापट उठा के इनको खा लो और फुट सूरत लग रहे हैं चाम में आप स्नेक्स के लिए तौर पे इनको बनाएं